नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पाँच किलो वाट के solar system के पूरे प्राइस के बारे में, क्योंकि 2024 के अंतर्गत अब जो हमें पुरानी सोलर पैनल्स की टेक्नोलॉजीज़ देखने को मिलती थी, अब वो टेक्नोलॉजी बिल्कुल ना के बराबर आपको मार्केट में देखने को मिलेंगी। तो जो आज मैं आपको ये सोलर पैक बताने वाला हूँ, इसमें मैं आपको सबसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जो भी मार्केट में अवेलेबल है और या जो कुछ समय बाद या चार से पाँच मंथ बाद आपको मार्केट में देखने को मिलेगी, उन सबको कवर अप करने वाला हूँ विद प्राइसिंग के। और जो आज की रेट में मिल रही है उसके हिसाब से आपका जो ये पाँच किलो वाट का सोलर पैक है उसकी कॉस्टिंग क्या पड़ेगी, उसमें आपका solar panel, inverter, inverter के टाइप्स, battery, battery के टाइप्स, उनका बैकअप, कितने एम एम का वायर यूज करना है, इस स्ट्रक्चर की क्या कॉस्टिंग होगी, कितने टाइप के स्ट्रक्चर होते हैं, मतलब सारा सोलर का नॉलेज आज आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और अगर आप हमारे चैनल ग्रीन सोलर इंडिया पर पहली बार आए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हमें सपोर्ट करिएगा, क्योंकि सोलर से जुड़ी ही ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन ही आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं पाँच किलोवाट के solar system के पैक के बारे में। दोस्तों कोई भी solar system हो, उसका जो सबसे मेन इक्विपमेंट होता है, इन्वर्टर से ज़्यादा मेन इक्विपमेंट, वो होता है हमारा solar panel. जो solar panel के पुराने मॉडल्स आते थे, जैसे हमारा पॉली आता था, अब पॉली की डिमांड काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है क्योंकि इसका आउटपुट काफ़ी ज़्यादा कम है। यहाँ पर हमें सिर्फ सत्रह परसेंट तक एफिशिएंसी मिलती है, इस वजह से हम लोग पॉली की बात नहीं करेंगे, हम लोग सिर्फ लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की बात करेंगे। तो हम चलते हैं इसके लिए अपनी नेक्स्ट स्लाइड में। यहाँ पर आप देख सकते हैं 2024 के सबसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ के solar panel, जिसमें सबसे नंबर एक पर आता है जो 2023 में भी पैनल बहुत डिमांडिंग था और उस टाइम का 2023 का ये सबसे ज़्यादा बिकने वाला solar panel था। ये solar panel हमें 500 वाट या 540 वाट तक में देखने को मिल जाता है। इस solar panel का अगर आप एक किलोवाट solar panel लगाते हैं तो यहाँ से आपको पाँच प्लस यूनिट की जनरेशन देखने को आराम से मिल जाती है, वो भी इसके नॉर्मल कंडीशन में। अगर ये बाईफेशियल टेक्नोलॉजी के साथ लेते हैं तो ये 30 परसेंट मोर एनर्जी जनरेट करता है अपने बैक साइड से। अगर आप इसको इसकी सही कंडीशंस में यूज करते हैं, जो कि गाइडलाइन के तहत आती हैं, अगर आप उस कंडीशन में यूज़ करते हैं, जैसे इसके पीछे आपको मच मोर रिफ्लेक्शन बढ़ाना है, सैंड डाल दें, वाइट बैक कर दें इसका, तो यहाँ पर ये पैनल आपको 700 वाट तक का तरीके ये पैनल आपका वर्क करता है और आपको सात यूनिट तक की जनरेशन देने का काम करता है अगर आप एक किलो वाट का पैनल लगाते हैं तो।
अगर इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो आज की डेट में आपको चौबीस पच्चीस रुपये पर वाट के हिसाब से ऑफलाइन मार्केट में दोस्तों मिल जाएगा। अब आप ऑनलाइन लेते हैं तो वहाँ पर आप कुछ सस्ता मिल जाता है। मैं पहले मना करता था कि आप ऑनलाइन ना लें, पर अब अगर आप ऑनलाइन लेते हैं तो डेफिनेटली आपके लिए फ़ायदे का सौदा होता है और जिसमें से कई सारी कंपनियाँ हैं, क्योंकि मैं किसी का नाम नहीं लूँगा। आप जो पैनल आपको अच्छा लगे, सारी कंपनियाँ एक तरीके से अच्छे सोलर पैनल ही बनाते हैं। तो अगर हम लोग पाँच किलो वाट का मोनोपर्क पैनल लगाते हैं अपने सिस्टम पर तो ये एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये का हमारा सिस्टम की कॉस्टिंग, सोलर पैनल की कॉस्टिंग हो जाती है। और यहाँ से अगर पाँच यूनिट पर डे के जनरेशन के हिसाब से मान लें तो आपको पच्चीस यूनिट तक का output mono PERC half cut bifacial solar panel से देखने को मिल जाता है। उसके बाद दूसरा आता है ये टॉप कॉन्फ टेक्नोलॉजी का सोलर पैनल। ये सोलर पैनल हमें 590 और 600 वाट तक ईजिली अवेलेबल है, पर हाँ इसकी मैं अभी ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का पैनल है तो आपको हर सिटी में भी नहीं मिलेगा, इसको मिलने में थोड़ा सा वक्त मिले लगेगा, अवेलेबिलिटी की थोड़ी सी इसकी प्रॉब्लम ज़रूर देखने को मिल रही है। पर यह भी पैनल 2024 का बेस्ट पैनल है और ये न्यू लॉन्च्ड पैनल है 2024 के अंदर। ये एन टाइप टेक्नोलॉजी का सोलर पैनल है जिसकी वजह से इसके कुछ स्पेसिफिकेशन बढ़ गए हैं, जैसे इस पर आपको 30 साल की वारंटी मिल जाती। दूसरी चीज़, इससे आपको जो जनरेशन मिलती है वो भी काफ़ी अच्छी मिलती है। दूसरा, तीसरा, डिग्रेडेशन लेवल इसका कंपेयर टू मोनोपर्क से और ज़्यादा कम है। तो अगर आप टॉपकॉन टेक्नोलॉजी लगाते हैं तो मच मोर बेस्ट है अगर आप मोनोपर्क की तुलना में लगा रहे हैं तो। पर अगर आप एक अच्छी टेक्नोलॉजी ही जा रहे हैं तो आप मोनोपर्क बाईफेशियल की तरफ जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। इसमें भी आपको 25 साल की वारंटी मिल जाती है। टॉपकॉन का जो यूनिट जनरेशन है वो सिमिलर मोनोपर्क की तरीके है, पाँच यूनिट तक का ये जनरेशन करता है। पर बहुत लोग बोलते हैं ये छः से सात यूनिट जाता है, पर दोस्तों छः से सात यूनिट पैनल नहीं जाता है और ये सच्चाई है। पाँच यूनिट तक भी अगर आपको टॉपकॉन पैनल दे रहा है तो ये मानेगा बहुत अच्छी जनरेशन कर रहा है। अगर इसके प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस हमें मोनोपर्क से एक या दो रुपये महंगा पड़ता है। इसके अलावा आपको इसमें और कुछ ज़्यादा एडिशनल नहीं करना पड़ता। और दूसरी चीज़, अगर आप बड़ा प्रोजेक्ट लगा रहे हैं तो नंबर ऑफ़ पैनल्स कम लगते हैं। पैनल्स के कैलकुलेशन आप ऐसे कर सकते हैं कि अगर 590 वाट या 580 वाट का पैनल लिया है तो आप उसको 5000 वाट को डिवाइड कर दीजिए 590 को, आपको पता चल जाएगा आपको कितने सोलर पैनल लगाने हैं। ये बेसिक चीज़ है, इसलिए मैं यहाँ पर टाइम बर्बाद नहीं करूँगा। तीसरा जो सबसे ज़्यादा, मतलब मैं बोलूँगा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का पैनल है, पर इंडिया में इसे आने में अब भी हमें मुझे लगता है कि छः से महीने से लेकर एक साल तक का वक्त लग सकता है। ये सोलर पैनल अगर आप एक किलोवाट का सोलर पैनल लगाते हैं तो ये सोलर पैनल आपको सात से आठ यूनिट तक की जनरेशन देने का काम करता है।
अभी इसके बारे में उतना डिटेल से बात करने का कोई लॉजिक नहीं है क्योंकि अभी ये आपको मार्केट में मिलेगा नहीं, पर एक साल के बाद उम्मीद है कि आपको पैनल बहुत ईजिली आपकी मार्केट में मिलेगा और अपने लिए आप एक बेस्ट solar panel बना पाएंगे। तो अगर हम लोग बात करें जाके कि अगर टॉपकॉन टेक्नोलॉजी से जाते हैं तो छब्बीस हज़ार रुपये के हिसाब से आप मान लीजिए एक लाख इकतीस हज़ार का हमारा solar panel हो जाएगा और मोनोपर्क है तो एक लाख पच्चीस हज़ार का solar panel हो जाएगा। तो solar panel की तो कॉस्टिंग दोस्तों हम लोगों ने निकाल ली कि पाँच किलो वाट में हमें एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये का solar panel की कॉस्टिंग आ जाएगी। अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ आती है हमारा solar inverter. Solar inverter में आपको दो टाइप्स मिल जाते हैं, एक मिल जाता है पी डब्ल्यू एम टेक्नोलॉजी पर बेस्ड solar inverter और दूसरा मिल जाता है एम पी पी टी टेक्नोलॉजी पर बेस्ड इन्वर्टर। और इसके साथ ही यहाँ पर आपको और कुछ ऑप्शन मिलते हैं कि आपको एक ट्रांसफार्मर लेस इन्वर्टर मिल जाएगा और एक ट्रांसफार्मर वाला इन्वर्टर मिल जाएगा। तो ऐसे में कई लोगों का सवाल होता है कि हम लेस की तरफ जाएं कि ट्रांसफार्मर वाले की तरफ जाएं। तो दोस्तों अगर देखिए, अगर आप चाहते हैं बिल्कुल लेटेस्ट टेक्नोलॉजी तो आप ट्रांसफार्मर लेस की तरफ डेफिनेटली जा सकते हैं। पर ट्रांसफार्मर लेस टेक्नोलॉजी की एक प्रॉब्लम ये है कि अगर इसमें कोई दिक्कत आती है इस इन्वर्टर में तो इसका जो रिपेयरिंग चार्ज है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है अगर आउट ऑफ वारंटी आती है। इसकी पीसीबी चली जाती है तो पूरा इन्वर्टर ख़त्म। आप हाँ, इसको कैरी करना बहुत आसान है, पर इन्वर्टर कैरी करते मुझे तो लॉजिक नहीं लगता कि कोई कैरी करके चलता है। एक बार रखना होता है और जब आप ये सिस्टम इंस्टॉल कराते हैं तो आपके यहाँ जिस लेब को टेक्नीशियन से करवाते हैं वो आपका ये सारा काम कर देते हैं, तो इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बातें नहीं आती। अगर आप ट्रांसफार्मर लेस इन्वर्टर की तरफ जाएंगे तो वहाँ पर आपको हाइब्रिड का ऑप्शन भी मिल जाएगा। और अगर आप पाँच किलोवाट के हाइब्रिड इन्वर्टर की तरफ जाएंगे तो उसकी कॉस्टिंग दोस्तों अस्सी हज़ार के लमसम हो जाती है, जो आपके solar system की कॉस्टिंग को डेफिनेटली इंक्रीज करती है। पर अगर आप ट्रांसफार्मर वाले इन्वर्टर की तरफ जाते हैं, कोई कंपनी हो, ल्यूमिनस हो, यूटीएल हो, लिव गार्ड हो, लिव फास्ट हो, एप्रो हो, ईस्टमैन हो, कोई भी कंपनी हो, उन सारी कंपनियों के इन्वर्टर आप ये मानिएगा आठ से दस हज़ार रुपये पर के वी ए के हिसाब से मिल जाते हैं। तो मतलब चालीस हज़ार से पचास हज़ार के बजट के बीच आप एक अच्छा पाँच के वी ए का इन्वर्टर ले सकते हैं, क्योंकि पॉइंट एट का फैक्टर होता है। यहाँ पर एक चीज़ और समझिएगा, पॉइंट एट के फैक्टर पर काम करते हैं तो आप इन इन्वर्टर पर मैक्सिमम लोड पैंतीस सौ वाट तक का चला सकते हैं। ये सेफर लोड की बात कर रहे हैं, जर्क लोड ये इससे ज़्यादा फेस कर लेते हैं। पर अगर आप एक स्पेसिफिक लोड चलाते हैं तो पैंतीस सौ वाट के लिए आपके लिए पास पाँच के वी का इन्वर्टर आवश्यक है। इस पर आप डेढ़ टन तक की एसी और घर के जितने भी लोड हैं, छोटे मोटे बड़े लोड, सारे लोड इस पर आपके चल जाएंगे। हाँ, कॉमर्शियल चीज़ों के लोड नहीं चल पाएंगे कि आप इस पर वेल्डिंग मशीन चलाना चाहें या बड़ी प्रेस मशीन चलाना चाहें तो वो लोड बियर करना इस इन्वर्टर की कैपेसिटी के बाहर हो जाता है। तो दो चीज़ों की कॉस्टिंग निकल आई हमारी, एक लाख पच्चीस हज़ार का हमारा solar panel और पैंतालीस हज़ार रुपये हम लोग यहाँ पर इन्वर्टर की कॉस्टिंग को और जोड़ लेते हैं। तो दो चीज़ों की दोस्तों ये हमारी कॉस्टिंग है। अब हमें तीसरी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी और वो है battery. Battery में लिथियम battery अगर आज की डेट में आप प्रेफर कर रहे हैं कहीं से इन्फ्लुएंस होके, तो मैं आपको सलाह दूंगा कि दोस्तों आप अभी अपना पैसा इसमें ना लगाएं। उसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि india के अंदर 95% तक जो battery आती है लिथियम की, वो प्रिज्मेटिक सेल की हो, वो कोई भी सेल की हो, वो सब चाइना से इंपोर्ट आती है। और ऐसे में अभी मार्जिनल का जो खेल चल रहा है वहाँ पर ग्रेड के हिसाब से बैटरियाँ आती है, A B C D cell आते हैं, तो वहाँ पर सी ग्रेड सेल ए के रेट पे बेचा जा रहा है। और जहाँ एक ए ग्रेड battery की लाइफ आपकी पंद्रह साल मिलती है, वहीं पर आपको सिर्फ ए ग्रेड के पैसे देने पर आपको पाँच साल की लाइफ मिलती है। ये काफ़ी ज़्यादा ये मान सकते हैं कि आपके पैसे की बर्बादी हो सकती है। और दूसरी चीज़, लिथियम battery की अगर आप लगाएंगे जाके हंड्रेड ए एच की battery, तो वहाँ पर ये battery की कॉस्टिंग आपकी एक लाख तक पहुँच जाती है। तो मेरे हिसाब से तो हाँ, अगर आपका बिल्कुल स्पेस नहीं है, फंड की कोई प्रॉब्लम नहीं, पैसे की कोई प्रॉब्लम नहीं, तो आप ज़रूर लगाइएगा। पर अगर आप चाहते हैं एक अच्छा सिस्टम और भी कम बजट में एक रिलायबल सिस्टम, तो मैं आज की डेट में भी 2024 में भी लिथियम battery होते हुए प्रेफर करूंगा कि आप लेड एसिड की तरफ जाएं, आप टाल ट्यूबलर की तरफ जाएं। टाल ट्यूबलर की अगर आप 150 एच की चार बैटरियाँ लगेंगी, क्योंकि जो फाइव के वी के सिस्टम होते हैं उसमें आपको 48 वोल्ट, 96 वोल्ट के ऑप्शन मिलते हैं, और एक battery 12 वोल्ट की होती है, तो 48 वोल्ट है तो चार बैटरियाँ हमें लगानी पड़ेंगी, छियानवे वोल्ट है तो हमें आठ बैटरियाँ लगानी पड़ेंगी 12 वोल्ट के हिसाब से, बारह अट्ठे छियानवे। तो एक battery की कीमत आपको करीब बारह हज़ार पाँच सौ रुपये पड़ेगी। आप लिव फास्ट, एमरॉन, ल्यूमिनस, एक्साइड, इनकी बैटरियाँ थोड़ा अप डाउन देखने को मिलेगा, कुछ सस्ती मिलेंगी कुछ महंगी मिलेंगी, पर आपको साढ़े बारह से लेकर तेरह हज़ार तक के बजट में battery आ जाएगी, तीन साल की वारंटी वाली, जिसमें आपका पूरा पाँच हज़ार वाट का स्टोरेज देखने को मिल जाएगा। और अगर कॉस्टिंग की बात करें तो पचास हज़ार रुपये आपकी battery की कॉस्टिंग हो जाएगी। तो जब हम लोग इस खर्चे को जोड़ते हैं तो 95,000 ये हो गया, 25,000 ये हो गया, तो दो लाख बीस हज़ार रुपये का हमारा ये खर्च हो गया जो हमने अपने इन तीन चीज़ों पर इन्वेस्ट किया है। अब इतना खर्च करने के बाद भी हमें काफ़ी सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है, और वो क्या चीज़ें हैं तो एक बार हम इसको कर देते हैं इरेज और वो भी आपको बता देते हैं। अब solar panel लिए हैं तो उसके लिए हमें चाहिए एक स्ट्रक्चर, और ऐसा मजबूत स्ट्रक्चर चाहिए जो स्ट्रक्चर हमारा कम से कम 20 से 25 सालों के लिए तो आपके उस solar system को रन कराने के लिए कैपेबल हो, मतलब उस पैनल सपोर्ट को ईजिली वियर कर सके। ऐसे में आपको पास सिर्फ दो ऑप्शन है, वो भी दोनों जीआई के ऑप्शन। मैं यहाँ पर आयरन स्ट्रक्चर की बात ही नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि जब आप दो लाख बीस हज़ार खर्च कर रहे हैं तो मैं चाहूँगा कि आप एक अच्छा स्ट्रक्चर लगाएं। आपको एक जीआई का स्ट्रक्चर मिलेगा और एक आपको मिलेगा हॉट डिप जीआई स्ट्रक्चर।
ये अभी एक दो कंपनी ही हॉट डिप जीआई स्ट्रक्चर बनाती है, पर hot dip GI structure price में तो एक रुपये मान लीजिए महंगा है, पर ये है वाकई काफ़ी अच्छा स्ट्रक्चर। इसकी कॉस्टिंग की अगर बात करें तो पाँच किलोवाट का पैनल लगाने के लिए आपको कम से कम बारह से पंद्रह हज़ार रुपये का सोलर स्ट्रक्चर लगाना पड़ेगा। तो दो लाख बीस हज़ार में अगर हम लोग पंद्रह हज़ार जोड़ें तो दो लाख पैंतीस हज़ार रुपये का ये हमारा अमाउंट हो जाता है। उसके बाद हमें अर्थिंग करवानी है, जिसको हम लोग बैलेंस ऑफ सिस्टम कहते हैं। उसके अंदर अर्थिंग आती है, उसके अंदर हमारे वायर आ जाते हैं, उसके साथ ही हमारा ए सी डी बी और डी सी डी बी आ जाता है। तो अगर आप A C D B D C D B के बारे में नहीं जानते तो उसके बारे में पूरा वीडियो अपलोड किया है, आप उसे देख सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा A C D B D C D B box क्या होते हैं। यहाँ पर मैं इसीलिए बता देता हूँ कि डी सी डी बी बॉक्स जो सोलर से हमारे इन्वर्टर के बीच कनेक्शन जाता है, कुल मिलाकर ये डीसी सप्लाई से प्रोटेक्ट करता है। अगर मान लीजिए पैनल में कोई प्रॉब्लम आती है तो वो प्रॉब्लम अगर D C D B box नहीं लगा तो वो हमारे इन्वर्टर को इफेक्ट करेगी करेगी। अगर इन्वर्टर को इफेक्ट करेगी तो वहाँ से फिर हमारे मेन सप्लाई और घर के अप्लाइंसेस को भी इफेक्ट करेगी जाके। तो डीसी सप्लाई में एक प्रोटेक्शन के लिए डीसीडीबी और एसी सप्लाई के प्रोटेक्शन के लिए एसीडीबी बॉक्स लगाते हैं। तो अगर हम लोग टोटल बैलेंस ऑफ सिस्टम की बात करें तो आप ये मानेगा earthing, ACDB, DCDB wire, MC four connector, nut bolt, इनकी कॉस्टिंग आपकी करीब चालीस हज़ार रुपये तक के आ जाती है। तो ये हमारा जो टोटल बजट बनता है दो लाख अस्सी हज़ार रुपये का हमारा एक पाँच किलोवाट के ऐसे सिस्टम का बजट बनता है जिसमें हमें पच्चीस साल तक कोई solar panel नहीं बदलना, पाँच से छः साल तक बैटरियाँ नहीं बदलनी और दो साल वारंटी का हमें इन्वर्टर मिल जाएगा। और इन्वर्टर मोस्टली अगर आप एक सेफर लोड चलाते हैं तो इन्वर्टर हमारे इतनी जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। तो इतनी सारी चीज़ें आपको इस सिस्टम के अंतर्गत मिल जाएंगी और आपको पैंतीस यूनिट तक का जनरेशन मिलेगा अगर आप एक बाई फेशियल टेक्नोलॉजी आपकी सही से आप उसका यूज करते हैं, यूटिलाइज करते हैं, जिसके आपको डेफिनेटली फ़ायदा मिलेगा। पर अगर ऑन एवरेज जनरेशन की बात करें, अगर बाई फेशियल टेक्नोलॉजी नहीं यूज़ हो रही है तो आप मान सकते हैं बीस से पच्चीस यूनिट आपके कहीं नहीं गए हैं। एक अच्छे सनी डे में आपके बीस पच्चीस यूनिट आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। तो आई होप आप सभी लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया था तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए थे तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ।